कम्यूटर सेगमेंट में जहां पिछले 25 सालों से स्प्लेंडर प्लस एक तरफा अपना जो है बादशाही राज चला रहा है, और वही TVS ने भी इस पूरी सेगमेंट को समझ करके, इसकी जो डिमांड होती है उसे समझ करके, अंडरस्टैंड कर करके जो एक नई गाड़ी 2018 में लॉन्च करी थी वो है TVS Radeon। और कुछ हद तक ये स्प्लेंडर प्लस को बुरी तरह से और पूरी तरह से कॉम्पीट भी करती है। इसका ऑलरेडी कंपैरिजन वीडियो मेरे चैनल पर अवेलेबल है BS4 का, आप देख सकते हो। तो अब जब ये रेडियन है, ये आ चुकी है BS6 में, 110 cc की ये गाड़ी आती है। इसी के साथ क्या यहाँ पर नया बदलाव आपको देखने को मिलता है, और वही क्या पहले के मुकाबले इसकी जो हैंडलिंग है वो अच्छी हो चुकी है, क्या ये वाकई स्प्लेंडर को बीट करती है या फिर इससे बेहतर कुछ और ऑप्शंस मार्केट में अवेलेबल है। इस गाड़ी को चला रहे, चला चुके और टेस्ट राइड लेकर लौटे कुछ ऐसे अलग अलग लोगों से रैंडमली बातें करने के बाद कुछ पॉइंट्स निकल कर आए हैं और वही पॉइंट्स की मैंने एक समरी बनाई है और वही समरी आज मैं यहाँ पर आपको बताने जा रहा हूँ, जिसमें हम लोग ये जान लेंगे कि इस गाड़ी की हैंडलिंग कैसी है, पिकअप कैसा है, पावर कैसी है, माइलेज कितना देती है, प्राइस क्या है, तरह तरह के सवाल जो आपके मन में उठ रहे हैं इस गाड़ी को लेकर के, उसका आज यहाँ पर रियल लाइफ एक्सपीरियंस वीडियो होने वाला है, जैसे कि अपने चैनल की पहचान ही है। सब कुछ जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ। मैं हूं चेतन पाटिल और आप देख रहे हैं AskAutoGuru. जब आप इस गाड़ी की ओर एक नज़र डालोगे तो इसका जो लुक है वो बिल्कुल पहले के जैसा ही है। यहाँ पर कुछ भी ज़्यादा बड़ा अपडेट आपको नहीं मिल रहा है, कुछ भी नया ज़्यादा चेंजेस भी नहीं है, because of ये 2018 में ही लॉन्च हुई थी तो वही जो लुक है वो कैरी फॉरवर्ड करा गया है। कुछ एक बदलाव आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि टॉप एंड मॉडल में रहेंगे, मैं आपको बताऊंगा आगे। वैसे भी लुक ये एक सब्जेक्टिव मैटर होता है, इस पर ना ही बोले तो बेहतर है। हो सकता है इसका लुक मुझे अच्छा लगे, आपको बिल्कुल भी अच्छा ना लगे। अब अगर बात कर ली जाए इसके मजबूती की या फिर कह लो कि बिल्ड क्वालिटी की, तो जिस तरह से मैंने अभी कहा कि ये कम्यूटर सेगमेंट में उस गाड़ी को बीट करती है जो कि पिछले 25 सालों से अपनी सेगमेंट में किंग बनी बैठी है। अब उसका नाम है स्प्लेंडर प्लस। उसी को बीट करने के लिए इसे अगर बनाया गया है तो कुछ हद तक वैसी ही बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। आफ्टर ऑल TVS की गाड़ी है, हीरो और TVS एक आध फीचर भले ही अपनी गाड़ी में कम दे दे, लेकिन बिल्ड क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज नहीं करती है और वही नज़ारा यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। चेसिस, हेडलाइट जो इंडिकेटर्स है फ्लेक्सिबल है, चेसिस मजबूत है, स्विचेस काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, फ्यूल टैंक भी यहाँ पर अच्छी क्वालिटी का हार्ड मटेरियल का मिल रहा है, जो मडगार्ड्स है वो भी अच्छी क्वालिटी के मिल रहे हैं आपको, बेहतरीन मिल रही है इसकी सीट और कुशनिंग काफ़ी अच्छी जो यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी है, एवरीथिंग सभी मामलों में आपको मिल रहा है। जो कैरियर है वो स्टील का मिल रहा है और काफ़ी हार्ड क्वालिटी का मिल रहा है, जिस पर आप बड़े से बड़ा वेट भी जो है कैरी कर सकते हो। तो ओवरऑल अगर आप इस गाड़ी को पूरी तरह से देखोगे तो बिल्ड क्वालिटी लाजवाब आपको मिल रही है। इस गाड़ी का जो कर्ब वेट है वो 116 से लेके 118 किलो तक आता है। बीच में मतलब जैसे मैंने कहा ये टोटल 3 वेरिएंट आते हैं इस गाड़ी में।
तो 116 से 118 किलो का तक का जगह अगर इसका जो कर्व वेट है तो उस हिसाब से आप देखो तो बॉडी टू वेट रेशियो बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर मेंटेन करा गया है। 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल रहा है। रूरल एरिया में या फिर विलेजेस वाले एरिया में जो ग्राउंड क्लियरेंस होता है उसकी लगभग यही डिमांड होती है कि 180 तक आपको चाहिए, 170 180, तो उस सेगमेंट को भी ये फुलफिल करती है, नीचे से जल्दी कुछ हिट नहीं होता है। 110 सीसी के हिसाब से इसकी जो पिकअप है वो बेहतरीन ही है। अब अगर कंपेयर कर ली जाए स्प्लेंडर से तो यहाँ पर ज़्यादा विन विन सिचुएशन दोनों की ही है। मैं ये नहीं कहूँगा कि स्प्लेंडर का अच्छा है या फिर रेडियन का अच्छा है, क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है कि दोनों गाड़ियाँ सेम जो थ्रोटल रिस्पॉन्स है घुमाने पर सेम ही उठ जाती है दोनों ही। वही सीन यहाँ पर भी है। वही इस गाड़ी का टर्निंग रेडियस जो है वो भी अच्छा ही है। एक कम्यूटर सेगमेंट की गाड़ी है, इसका जो व्हील बेस आता है 1265 mm का है। उस हिसाब से आप इसे सिटी में इजीली कम से कम जगह में भी जो है गोल इसे घुमा सकते हो। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि टर्निंग रेडियस जितना कम होता है उतनी ही गाड़ी सिटी में चलाने के लिए अच्छी होती है और उस हिसाब से यहाँ पर भी आपको अच्छा ही मिल रहा है। सिटी राइडिंग में भी आपको ज़्यादा इरिटेट नहीं करती है। लंबे से लंबे ट्रैफिक या फिर बड़े से बड़े जाम में भी आप इस पर ज़्यादा इरिटेट नहीं होते हो। काफ़ी अच्छी जो है इसकी सीटिंग और अरेंजमेंट दी गई है पिलियन के लिए भी और राइडर के लिए भी। सिटी राइडिंग भी इसकी बेहतरीन ही है, यहाँ पर आपको किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आने वाली। इनफैक्ट ये बनाई ही सिटी के लिए है। थोड़ी बहुत आप लॉन्ग राइड कर सकते हो, लेकिन सिटी के लिए इसका आपको कोई भी कहीं से भी जो है दिक्कतें नहीं आने वाली या फिर आपकी जो रिग्रेट नहीं होने वाला आपको। वहीं आप अगर इस गाड़ी को हाईवे पर लेके जाते हो तो ये गाड़ी लगभग 85 से लेके 90 किलोमीटर पर आवर के आसपास आराम से चली जाती है। ऐसे में भी ये काफ़ी स्टेबल रहती है हाईवे पर। सामने से हवा का बड़ा झोंका आ जाता है, विंड आ जाती है, बारिश के दिन है, कंटिन्यूसली हवा आ रही है, ऐसे में भी ये गाड़ी रास्ता नहीं छोड़ती है, एकदम स्ट्रीट पकड़ कर चलती है हाईवे को। तो ये स्टेबिलिटी का मामला है जो कि काफ़ी बेहतरीन इसमें मिल रहा है। कुछ हद तक स्प्लेंडर के बराबर ये कर लेती है। इनफैक्ट कुछ मामलों में स्प्लेंडर से भी बेहतर लगी हुई है ये स्टेबिलिटी के मामले में। वही इस गाड़ी की कॉर्नरिंग भी ठीक ठाक सी है। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि बिल्कुल एक्सट्रीम कॉर्नरिंग आप कर सकते हो, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, ना इस पर ना स्प्लेंडर पर। कम्यूटर सेगमेंट्स में ये पॉसिबल होता ही नहीं है टायर्स की वजह से। वही आप अगर इस गाड़ी का जो गियर शिफ्टिंग है, स्मूथ गियर शिफ्टिंग है, कुछ हद तक कुछ यूनिट्स ऐसे मिले हुए थे, जैसे मैंने कहा लोगों से बातें करके ये पॉइंट्स निकल कर आए हैं। उन्हीं कुछ लोगों से इसका थर्ड और फोर्थ जो गियर होता है वहाँ पर थोड़ी सी 2-3 बार खटके मारने पड़ते हैं आपको पैरों से, तब जाकर वो शिफ्ट होता है। तो ये कुछ ही लोगों को फेस हुआ है, बाकी सभी में शिफ्ट जो है वो स्मूथ मिली हुई है गियर शिफ्टिंग। 4 स्पीड गियर बॉक्स आपको इस गाड़ी में मिल रहे हैं और वहीं इस गाड़ी की पुलिंग पावर भी बेहतरीन है। दो बंदे बैठे हैं, रूरल एरिया में लगभग ऐसा होता ही है।
2 या 3 बंदे बिठा करके आप चलते हो, तो ऐसे में भी ये गाड़ी आपको खींचने में कहीं पर भी पावर लैक महसूस नहीं होता है और बेहतरीन पिकअप और पुलिंग पावर यहाँ पर आपको मिल रही है। वो इस गाड़ी की हैंडलिंग जो है उसे और भी बेहतर बनाते हैं। इसके ट्यूबलेस टायर 18 इंच के टायर्स यहाँ पर मिल रहे हैं जो कि अपना काम बखूबी निभा लेते हैं। इस गाड़ी में आपको 109.7 cc air cooled 4 stroke single cylinder BS6 engine मिल रहा है जो कि FI के साथ मिला हुआ है। वही इसकी जो मैक्सिमम पावर है वो 8.8 bhp की है, 8.08 bhp की है। वही जो इसका मैक्सिमम टॉर्क है वो 8.7 Nm का है। पावर थोड़ी सी ड्रॉप हुई है पहले के मुकाबले, थोड़ी सी ज़्यादा नहीं, लेकिन टॉर्क लगभग सेम ही मिल रहा है आपको, तो इसमें ज़्यादा आपको समझ में नहीं आएगा हाईवे पर। यहाँ पर किक और सेल्फ दोनों का ऑप्शन आपको मिल जाता है। इस गाड़ी में अब की बार यहाँ पर इको थ्रस्टल टेक्नोलॉजी जिसे TVS ने अपनी इंट्रोड्यूस कराई है, जो पहले से ज़्यादा स्मूथ इंजन का परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करती है। पहले से ज़्यादा स्मूथ इंजन यहाँ पर लग रहा है। लेकिन एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा जो कि शायद आप लोगों को रास ना आए, पहले से ज़्यादा स्मूथ इंजन तो यहाँ पर मिला हुआ है, लेकिन जितनी हमारी एक्सपेक्टेशन थी इस गाड़ी को लेकर के उसमें और भी इंप्रूवमेंट हो सकती थी। मतलब यही है कि ये और स्मूथ हो सकता था, क्योंकि हायर RPM पर या फिर हाई स्पीड पर जब आप इसे चलाते हो तो 80-85 के बाद इंजन थोड़ा सा रफ महसूस होता है और कहीं ना कहीं ये और आगे जा सकती थी, ऐसा भी महसूस होता है। स्प्लेंडर में भी कहीं ना कहीं ये चीज़ होती है, स्प्लेंडर 100 तक भी चली जाती है, उसमें कोई दोहराया नहीं है। लेकिन ये सिचुएशंस के ऊपर डिपेंड करता है और बाइक आप किस तरह से मेंटेन करते हो पर भी डिपेंड करता है। खैर, ये प्रॉब्लम आज भी इस TVS Radeon में है। अब इस गाड़ी की जो सीटिंग है, हाइट लगभग 800 mm के आसपास है, मे बी कुछ 790 700 ऐसा कुछ हो सकता है, 800 mm के आसपास है, जिस पर आप अगर आपकी हाइट 5.5 फीट है या फिर उससे ऊपर है तो भी आप इसे आराम से चला सकते हो। इनफैक्ट शॉर्ट राइडर्स भी इस गाड़ी को आराम से चला लेते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ जो है TVS ने इंप्रूव कर दी है जो पहले नहीं हुआ करती थी, जो इसकी सीट है उसकी जो कुशनिंग है वो पहले के मुकाबले अच्छी बनाकर दे दी है। इसमें कंफर्टेबल जो है राइडिंग का एहसास मिलता है आपको, राइडर को भी और पिलियन को भी। लंबी चौड़ी सीट मिल रही है जिसमें 3 लोग आराम से बैठ सकते हैं। मैं तो कहूँगा मत बिठाना, ये इलीगल है, लेकिन रूरल एरियाज़ में कुछ हद तक लोग ऐसा करते हैं, तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो सीट काफ़ी लंबी और चौड़ी यहाँ पर मिल रही है और ये गाड़ी कुछ हद तक सस्टेन भी कर लेती है 3 बंदों को। कंफर्टेबल एबिलिटी की मैं बात कर ही रहा हूं तो आइए सस्पेंशंस की ओर भी बढ़ लेते हैं। फ्रंट में telescopic oil damped shock absorber suspensions आपको इसमें मिल जाते हैं और रियर में 5 step adjustable hydraulic shock absorber suspensions मिल जाते हैं। पहले से थोड़ा सा अच्छा इंप्रूवमेंट यहाँ पर हुआ है, लेकिन इसमें भी हमें जो उम्मीद थी उसके परे है, यानी कि उम्मीद ज़्यादा थी हमारी कि ये और भी सस्पेंशंस जो है सॉफ्ट हो जाए। अगर दो बंदे बैठकर चल रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, सस्पेंशंस अच्छे से ख़राब रास्ते में भी आपको कंफर्टेबल एबिलिटी का एहसास दिलाते हैं। लेकिन सिंगल बंदा अगर जा रहा है कोई तो उसको रियर सस्पेंशंस थोड़े से स्टिफ नज़र आते हैं, कमर में या फिर पीठ में थोड़ा बहुत दर्द आपको महसूस हो सकता है। इस गाड़ी के 3 वेरिएंट है, जैसे मैंने कहा था, आपको ड्रम और डिस्क दो ब्रेकिंग यहाँ पर मिल जाती है। ड्रम के मुकाबले डिस्क का ब्रेकिंग ऑब्वियसली अच्छा ही रहेगा, तो आप इसमें सिंक्रोनाइज ब्रेकिंग सिस्टम तीनों ही गाड़ियों में लगाकर मिल रहा है, तीनों ही वेरिएंट में। तो इसका वो लगभग वही काम है कि अगर पिछला दबाव तो अगला भी थोड़ा सा फंक्शन में आ जाता है ब्रेक। उस हिसाब से अगर देखें तो 65 या फिर 70 किलोमीटर पर आवर का अगर स्पीड आपकी गाड़ी का है और ऐसे में पैनिक ब्रेकिंग की सिचुएशन क्रिएट हो जाती है, सामने कोई ऑब्जेक्टिव आ जाता है, तो ये गाड़ी आपको आराम से कंट्रोल कर लेती है। स्कीटिंग के चांसेस इतने ज़्यादा नहीं है, लगभग बारिश के दिनों में शायद हो सकता है, ये शायद वाली बात मैं कह रहा हूँ, हो सकता है, लेकिन अच्छे से आपको कंट्रोल कर लेती है। ब्रेकिंग सिस्टम भी पहले के मुकाबले यहाँ पर इंप्रूव कर दी गई है। इस गाड़ी में आपको एलईडी की उम्मीद थी हम लोगों को, लेकिन हैलोजन ही मिल रहा है जो कि एलईडी डीआरएल के साथ मिल रहा है। अब इस हेडलाइट की एक कमी मैं कहना चाहूँगा कि ये डार्क नाइट में या फिर बारिश अगर गिर चुकी है, रास्ते गीले हैं, तो लाइट फेंट हो जाता है। मोस्टली देखो आप हैलोजन जो लैंप होते हैं वो फेंट होती ही है, तो ऐसे में आपको ऑब्जेक्ट्स दिखने में दिक्कतें आती है डार्क नाइट में। अदरवाइज बाकी सीजन में हेडलाइट नो डाउट काफ़ी अच्छा है इसका, लेकिन बारिश के दिनों में कहीं ना कहीं ये फेंट हो जाता है और वैसे में आपको इतना अच्छा जो है विजुअल एबिलिटी नहीं मिलती है। ये कमी आज भी इस गाड़ी में है, अदरवाइज अच्छा ही है। इस गाड़ी में 10 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलता है और वही माइलेज की बात करूँ तो ये अलग अलग लोगों को अलग अलग मिला हुआ है, लगभग 60 से लेकर 65 तक का आपको माइलेज इसका मिल सकता है। माइलेज भी डिपेंड करता है आप लोगों की राइडिंग स्किल पे, आप किस तरह से गाड़ी चलाते हो, किस तरह से उसे यूज़ करते हो, तरह तरह की सिचुएशंस होती है। वही प्राइस भी यहाँ पर इंप्रूव होकर आई है, बढ़कर आई हुई है। तो अब की बारी आपको 60 से लेकर 68,000 के बीच में, ये भी डिपेंड करता है अलग अलग जगहों पे, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, हैदराबाद, पुणे, हर जगह प्राइस अलग अलग होती है। तो लगभग 60,000 से लेकर 68,000 तक का इसका अलग अलग वेरिएंट्स जो है वो मिल जाते हैं आपको। आप आपके नज़दीकी शोरूम में, मैंने ये एक शोरूम प्राइस बताई है, तो आप आपके नज़दीकी शोरूम में ऑन रोड एग्जैक्ट प्राइस कितनी है आपके एरिया में वो जाकर पूछ सकते हो। फाइनली मोरल की ओर बढ़ लेते हैं, क्या आपको ये गाड़ी खरीदनी चाहिए? लगभग 60 से 68 हज़ार रुपये दे करके क्या इससे बेहतर कोई ऑप्शन मार्केट में अवेलेबल है, या फिर इस गाड़ी को किन लोगों ने खरीदना चाहिए और किन लोगों ने अवॉइड करना चाहिए? तो देखो, as per my personal opinion अगर मैं बताऊं तो यहाँ पर अगर आप रूरल एरियाज में ज़्यादा रहते हो, आपका खेती में आना जाना बहुत ज़्यादा होता है, या फिर हेवी वेट आपके साथ रहता है, आप बड़ी गाड़ी अफोर्ड नहीं कर सकते हो, तो यस, स्प्लेंडर और TVS Radeon ये हमेशा से ही लोगों की पहली पसंद रही है। अब ये जो गाड़ी है ये सीधा सीधा कॉम्पीट करती है इस सेगमेंट की किंग को, यानी कि स्प्लेंडर को। तो इन दोनों में कड़ा कंपटीशन है। कुछ मामलों में स्प्लेंडर आगे निकल आती है, कुछ मामलों में TVS की ये रेडियन आगे निकल आती है। मैं तो कहूँगा दोनों ही देसी ब्रांड है, आत्मनिर्भर भारत बनाना है, दोनों में से कोई भी खरीदो फायदा देश को ही होने वाला है। तो यहाँ पर इन दोनों की जो कंपैरिजन वीडियो है जल्द ही मैं BS6 वाला लाने वाला हूँ, आप उसके लिए वेट कर सकते हो। इस गाड़ी के ऊपर मेरा पर्सनल ओपिनियन है, जी हाँ, आपको इसे खरीदना चाहिए। पहले के मुकाबले जो रिक्वायरमेंट थी पब्लिक को, जो इसमें इंप्रूवमेंट होना चाहिए था वो हुआ है, स्पीड का इंप्रूवमेंट हुआ है। Then यहाँ पर आपको पावर का जो है इंजन स्मूथ कर दिया गया है, उस वजह से पावर भी अच्छी मिलती है। उसके बाद जो सस्पेंशन है वो इम्प्रूव कर दिए गए हैं। तो कई सारी चीज़ें हैं जो TVS ने अब की बार सुनी है, तो उस लिहाज से मैं कहूँगा आपको ये गाड़ी खरीदनी चाहिए, बेस्ट ऑप्शन है। अब फाइनली जाते जाते आपसे एक मैं चीज़ और कहना चाहूँगा कि अगर आप चाहते हो कि आपके कार और बाइक से रिलेटेड सभी सवालों के जवाब, इनफैक्ट सभी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन आपको एक ही जगह पर अवेलेबल हो जाए, तो ये चैनल सिर्फ आपके लिए है, इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टा और ट्विटर पर फॉलो नहीं कर रखा है तो वहाँ पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पर भी आपके सभी सवालों के जवाब दिए जाते हैं। मैं चेतन पाटिल मिलता हूँ फिर से ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।